जय हिंद दोस्तों, mira bhayandar के लिए नवंबर का महीना पंद्रह नवंबर तक यानी कल तक बहुत अच्छा साबित हुआ है। आधा महीना गुजर चुका है और कोरोना काफ़ी कंट्रोल में है और बहुत ही कम पेशेंट्स रिपोर्ट हो रहे हैं नवंबर महीने में, ज़्यादा पेशेंट्स रिकवर हो रहे हैं, मृत्यु कम रिपोर्ट हो रही है। तो दोस्तों मैं आपको एक आंकड़ा बताना चाहूँगा कि एक नवंबर को कोरोना एक्टिव पेशेंट्स का आंकड़ा एक हज़ार चौबीस था और क्यूमुलेटिव पॉजिटिव बाईस हज़ार छः सौ सतहत्तर थे, वहीं बीस हज़ार नौ सौ बत्तीस रिकवर भी हुए थे। और अगर मैं कल की बात करूं तो कोरोना एक्टिव पेशेंट्स का आंकड़ा एक हज़ार चौबीस से घटकर पाँच सौ पचानवे हो गया, यानी करीब साढ़े चार सौ के आसपास कोरोना एक्टिव पेशेंट्स का आंकड़ा नीचे आया है। वहीं अगर मैं रिकवरी की बात करूं तो रिकवरी का आंकड़ा बीस हज़ार नौ सौ बत्तीस से बढ़कर बाईस हज़ार चौंतीस हो गया है, यानी करीब ग्यारह सौ पेशेंट्स रिकवर हुए हैं पिछले पंद्रह दिनों में। और क्यूमुलेटिव पॉजिटिव मतलब टोटल कितने पॉजिटिव पेशेंट रिपोर्ट हुए, अगर मैं उसकी बात करूं तो ये बहुत ही पॉजिटिव बात है कि बहुत ही कम संख्या में पेशेंट्स बढ़े हैं इन पंद्रह दिनों में। जहां एक नवंबर को बाईस हज़ार छः सौ सतहत्तर कोरोना पॉजिटिव पेशेंट थे mira bhayandar में टोटल, वहीं पंद्रह नवंबर को जो रिपोर्ट आई उसके अनुसार mira bhayandar में टोटल तेईस हज़ार तीन सौ तिहत्तर ही कोरोना पॉजिटिव पेशेंट है टोटल। तो करीब सात सौ के ही आसपास कोरोना पॉजिटिव पेशेंट्स रिपोर्ट हुए हैं पिछले पंद्रह दिनों में। मैं आपको बता दूं कि अगर मैं नवंबर के पहले की बात करूं यानी अक्टूबर की बात करूं या सितंबर की बात करूं तो सात सौ पेशेंट्स करीब छः या सात दिन में या कभी-कभी तो चार पाँच दिन में ही रिपोर्ट हो जाते थे। तो कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छी बात है कि नवंबर महीने में सात सौ के आसपास पेशेंट रिपोर्ट होने में पंद्रह दिन लगे हैं। तो नवंबर महीना mira bhayandar के लिए बहुत अच्छा साबित हुआ है, कोरोना बहुत अच्छे से कंट्रोल में आया है। उम्मीद करते हैं कि इसी तरह कंट्रोल में रहे और कोरोना एक्टिव पेशेंट्स का आंकड़ा जो पाँच सौ पचानवे पे है अभी, वो आंकड़ा घटकर शून्य हो जाए। लेकिन अभी भी कोरोना है ही, तो उम्मीद करते हैं कि कोरोना पूरी तरह ख़त्म हो जाए ताकि पूरी तरीके से हम सबका जनजीवन सामान्य हो जाए, त्यौहार खुले खुले में मना सके। आपको पता होगा कि दिवाली जैसा शुभ त्यौहार, चाहे वो ईद हो, ये सभी त्यौहार हम बहुत सादगी से मना रहे हैं इस साल। दशहरा हो, बहुत सारे ऐसे त्यौहार इस साल हमने बहुत ही सादगी से मनाए हैं। उम्मीद करते हैं कि आने वाला एक और बड़ा त्यौहार है क्रिसमस, वो हम खुले में मनाएं। अगर कोरोना एक्टिव पेशेंट्स का आंकड़ा शून्य हो जाता है तो ज़रूर हम वैसे मना पाएंगे, लेकिन फिर भी कोरोना का प्रिकॉशंस आपको लेना ही है और प्रिकॉशंस अगर आप लेंगे, सभी सावधानी बरतेंगे तो कोरोना एक्टिव पेशेंट्स का आंकड़ा बहुत ज़्यादा जल्दी नीचे गिर जाएगा। तो Mira Bhayandar is on the verge of recovery और ये हम सबकी जिम्मेदारी है कि हम mira bhayandar में कोरोना पेशेंट्स को बढ़ने अभी नहीं दें। ये कंट्रोल में आ चुका है। कोरोना पेशेंट्स डबल डिजिट में रिपोर्ट हो रहे हैं बहुत महीनों बाद। उम्मीद करते हैं इसी तरह कोरोना कंट्रोल में रहे और आप सब सभी सावधानी बरतें, सभी कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल को फॉलो करें, अपना ख्याल रखें, सभी को दुआ में याद रखें। Thank you so much.